नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ realme c21y mobile में आप यहाँ पे OTG या फिर पेन ड्राइव कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। आपके पास कोई सा भी पेन ड्राइव है या OTG है तो पहले आप उसका एंगल देख लेंगे कि टाइप सी लगता है या फिर माइक्रो USB लगता है, तो उसी एंगल से आप इसको इंसर्ट कर लेंगे। और जैसे ही इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको पॉपअप देखने को मिल जाएगा, ये छोटा सा ये जो पेड़ बना हुआ है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। और जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इसको जस्ट वन पे क्लिक करके ओपन कर लेंगे या सिलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरा OTG open हो गया है। आपको यहाँ पे जो भी चीज़ ट्रांसफ़र करनी है वो आप ट्रांसफ़र कर लीजिए क्लिक करके। और डेटा ट्रांसफ़र की अलग से वीडियो बना रखी है, चैनल पे जाके देख लेंगे। और मान लीजिए यहाँ से ये हट चुका है, अब यहाँ पे आपको नहीं शो हो रहा है, तो यहाँ पे आपको माई फाइल में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे फाइल मैनेजर होता है ना, तो देख लेंगे एक बार कहाँ है फाइल मैनेजर। ये रहा फाइल्स, और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ये रहा अल्ट्रा वाला, अलग से वाला आपको ये वाला देखने को मिलेगा, ये आपका इंटरनल स्टोरेज है। आप इस पर क्लिक करके इसको यूज़ कर लेंगे, ठीक है। और जैसे ही मैं इसको निकालूंगी तो ये यहाँ से गायब हो जाएगा। ये आपका हट चुका है, आप देख सकते हैं नहीं है। और वापस से लगाऊंगी, अब यहाँ पे ये शो हो जाएगा, ये रहा। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।